हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे desiccated coconut नारियल का बुरादा। Desiccated coconut का हम इस्तेमाल कई बार करते हैं मिठाइयाँ बनाने के लिए और कई प्रकार के व्यंजन बनाने में इसका इस्तेमाल होता है और ये मार्केट में बहुत महंगा मिलता है, तो हम इसे घर में बहुत ही आसानी से तैयार कर लेते हैं। तो हमें यहाँ पर चाहिए होंगे नारियल। हमारे पास ये नारियल रखे हैं, ये सूखे वाले नारियल है, तो हमें इसे इस तरीके से छील लेना है। बहुत आसानी से ये छील जाते हैं अगर ताज़े नारियल रहते हैं तो। नारियल का बुरादा बनाने के लिए मैं सजेस्ट करूँगी कि ताज़े नारियल ही लें, जो तुरंत के ही रहते हैं, सूखे वाले नारियल, पानी वाले नहीं। और अगर पानी वाले लेते हैं तो फिर हमें उन्हें रोस्ट करना होता है, इसे हमें रोस्ट भी नहीं करना पड़ेगा, लेकिन बहुत ज़्यादा पुराने होने से फिर वो छीलते नहीं हैं। तो देखिए इसे हमने इस तरीके से छील लिए हैं। तो अब हम इसे पीसेस में कट कर लेंगे। पीसेस में कट कर लेने से हमें इसे ग्राइंड करने में आसानी होगी, ये आसानी से ग्राइंड हो जाएंगे। तो इस तरीके से इन्हें छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेते हैं। नारियल खाने में जितना टेस्टी होता है उतना ही ये हेल्दी भी होता है। और तो बहुत ही जल्द मैं आपके लिए इससे बनी हुई एक रेसिपी अपलोड करने वाली हूँ, नारियल के लड्डू, तो आप उसे देखना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए सारे पीसेस कट हो चुके हैं। तो अब हम इसे एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसे ग्राइंड करेंगे। तो इसे ग्राइंड करते समय हमें ध्यान रखना है कि इसे एक साथ हमें नहीं पीसना है, रुक रुक के थोड़ी थोड़ी देर के लिए इसे पीसना है, नहीं तो इसका ऑयल रिलीज़ हो जाएगा। तो इसे हम थोड़ी थोड़ी देर के लिए पीस लेते हैं। तो अब देखिए ये बिल्कुल तैयार हो चुका है, इसे हमने लगातार नहीं पीसा है। तो देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया ये तैयार हो चुका है। आपको ये वीडियो अगर ज़रा भी हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक शेयर कीजिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि ऐसे ही हेल्पफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सके। तो आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर try kijiye, आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी और ये बहुत आसान और बहुत टेस्टी है। तो जब भी कभी ज़रूरत हो desiccated coconut की तो बस इसी तरीके से तैयार कर लीजिए और फटाफट से मिठाइयाँ बनाइए। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, thanks for watching.